नमस्कार दोस्तों दप्लान गुरू चैनल में आपका एक बार फीर स्वागत है आज की इस कड़ी में हम देखेंगे कि जनवरी फरवरी में इसे कौन से पौदे लगा दे जो कि हमको बारिस तक पूल देते रहें और यदि हम बारिस में भी उसको बचा सके तो यह आगे भी तो मेरे सामने कुछ पौदे रखे हैं उसके बारे में आज हम लोग चर्चा कर रहे हैं और यह जो पौदे हैं यह तो ऐसे सिलेक्टेट 4-10 पौदे हैं लेकिन इसे बहुत सारी वेराइटियां होती है जिसको आप जनवरी फरवरी में लगा लेते हैं तो वह आपको बारि मैं बताता हूँ जैसे एक तो यह जर्बेरा हो गया यह वाला पौदा अब देख रहे हैं जर्बेरा का पौदा है और यह वैसे तो साल भर चलने वाला पौदा है और इसमें बहुत सारे कलर और पेटन आते हैं जिसमें बड़ी बड़ी पत्तियां होती है और यह आपको कह इन कही साल भर चलता है लेकिन यह ज्यादा तर लोग जो है जनवरी फरवरी में इसका प्लांटिशन करते हैं ताकि जो है आगे चलके यह सैट हो जाए तो इसको भी आप अपने घर में जगा देए क्योंकि बहुत ही काफी खुबसूरत पौदा यह दो तीन कलर चार कलर में यह मुल जाएगा इसके साथ में जह एक समय जो पौदा लगता है वह यह वाला प्लांट लगा सकते हैं जरैणी Manhom का जराणीम का पौदा जो है प्लांट से कलर में और अलग-अलग दोस्तों यह कटिंग से तयार होता है अब यह देख रहे हैं इसारे कटिंग की हुई है मतलब इस पौदे से भी चार पौदे पहले बन चुके हैं उसके बाद में यह पौदा आपके बीच में है आप इसको बारिश से पहले जो है इसकी पूर्णिंग कर लीजिए और उसके बाद में इसकी कुछ कटिंग ऐसी जगा पर लगा दीजिए जहां डारिक बारिश नहीं आती है तो बहुत बढ़ियां बन जाएगा आप इसकी कटिंग फरवरी में भी लगा सकते हैं ठन को छोड़के आप इसकी कभी भी लगा लीजिए काफी खूबसूरत पौदा बनता है एक नर्सरी में होने के साथ में जो है मैं बिजनसमें भी हूं नर्सरी का बिजनस करता हूं बहुत कम लोग ऐसा आपको बताएंगे कि आप खुद पौदा बना लीजिए दोस्तों ग्यान बाटने से बढ़ता है और उसी थेओरी पे मैं काम कर रहा हूं और मुझे इंपेशन का प्लांट है इंपेशन को यदि आपने बारीज से बचा लिया तो भी यह साल बर चल जाएगा अभी इसको ठंडी में लगाते हैं और उसके बाद में गर्मी के लू से बचाते हैं डारेक लू वाली जगा पे नहीं रखे इंडॉर पौदा है आप इसको हेंग नहीं से चार पांच छे कलर जो मिले वेरिगेटेट मिले शेडवाला मिले सिंगल मिले आप पौदा खरीद लेजिए इंपेशन का और उसको गंबले में लगा दीजिए उसके बाद में वह मदर बन जाएगा मदर के बाद में आप कटिंग से इसको बड़ी आसानी से ग्रो यह Balsam बीगोनिय इसकी मोटी मोटी तेनिया रेती है इसको Balsam भी लोग बोलते हैं और ब्योनिय वहें लेकिन Balsam बीगोनिय की नई वाराइटी है यह बहुत सारे कलर में आते हैं कलर ये इस हेड़ी और ऐसमें दॉट वाले कलर मिल जाएंगे मुद्दा ये नहीं है कि कलर कितने होते हैं मुद्दा ये है कि आपके पास मदर है कि नहीं इसका भी मदर आपको ठंड के दिनों मिलता है जनवरी फरवरी में इसका मदर आप लगा लिजे उसके बाद में आपके मदर होने के बाद में यह पौदा बहुत अच्छा ग्रो करेगा गर्मी के दिनों में लू से इसको भी बचाना है यदि आपने लू से बचा लिया तो आपको आगले सीजन के लिए पौदा इसी से बना लेंगे और उसकी भी में जानकारी आपको इसी वीडियो में कहीं न कहीं दे दूँगा दोस्तो अगला पौदा मेरे पास में है यह है पेंटास का पौदा पेंटास बोलते हैं और यह पेंटास का पौदा भी साल भर ब्लूमिंग करता है और इसमें भी 7-8 color आपको मिल जाते हैं, variegated मिल जाता है, shaded poda मिल जाता है, अभी ये देख रहे हैं, ये फूल है, और ये जो इसकी कली है, आप देख रहे हैं, कली बहुत बारिक-बारिक फूल निकलते हैं, और गुच्छे में लगता है जरवेरा जैसा, ये जो गुच्छे बनता है, और ये जो है, इसमें miniature की variety भी आती है, broad lip के आती है, तीन फिट तक भी ले जा सकते हैं, छोटा भी रख सकते हैं, इसके आप cutting करके रखें, काफी खूबसूरत ब्रांचेस निकलती हैं, और ब्रांच के साथ में जितनी ब्रांच निकलेगी, उतने फूलों से लज जाएगा ये, और ये pentas का पोदा साल भर चलता है, इंडोर पोदा है, शेमी शेड़ेट प्लांट है, और काफी खूबसूरत रहता है, land escaping में इसका बहुत उप्योग करते हैं, आप इसको भी बहुत आसानी से लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको geranium के बारे में बताया थ सबसलें आप सकते हैं, अपके नगाफ से बारे में रहता है है, आप तो आप तोड़ते हैं जैसे कि आपको घर में खुशबू को आएगी और इसको गरम पानी में जब आप लिए या पानी जब गरम कर रहे हैं उस समय डाल देंगे दो-तिन पत्ती तो काफी खूबसूरत बंद-बंद पानी से खुश्बू आएगी जरेनियम की नेचरल फ्रेग्रेंस है जरेनियम का इसका आप इसको भी आपने घर में एक जगा दीजिए बहुत ही खूबसूरत पोदा है पत्तों से भी ब्लूमिंग पर होती है ऐसे तो फूलों का बहुत बड़ा कलेक्षन होता है बहुत सारा आप रखते भी क्योंकि आपका बगीचा देखकर मुझे भी बहुत खोशी होती है और यदि आप फिर भी संपर कैसे नहीं कर पाया तो कमेंड में आपकी कुछ समस्या है या आपने कुछ अच्छा किया तो उसके बारे में लिखिए मुझे बहुत अच्छा लगेगा दोस्तों क्या होता है या जो पढ़ाने वाला या जो कुछ समझाने वाला होता है या कुछ बताने वाला होता है उसके द्वारा बताई गई चीज यदि कोई अपलाई करता है को सीखता है काम में लेता है और उसको फाइदा होता है और उसके यहां पर उसका रिजल्ट अच्छा आता है और उसक यारों कमेंट आते हैं सबके जवाब नहीं दे पाते लेकिन कुछ लोगों के जवाब जरूर देते हैं और आपके भी जवाब देंगे यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक किजिए और शब्सक्राइब जरूर किजिए मुझे उमीद है कि यह वीडियो भी पसंद आया सब्सक्राइब देश्ट